Hello everyone, welcome to My Foodie's Stop. आज हम बनाएंगे Green Chilli Sauce. ये sauce बाज़ार वाले sauce से भी ज़्यादा बेहतरीन बनता है और ये आधे घंटे के अंदर बन के तैयार हो जाता है। तो इस मज़ेदार और आसान से sauce को बनाना शुरू करते हैं और इसके लिए इंग्रेडिएंट्स नोट करते हैं।
तो मैंने यहाँ पर लिए हरी मिर्चें, lehsan, अदरक, प्याज, वाइट vinegar और नमक। तो सबसे पहले हरी मिर्चों को खूब अच्छे से वॉश कर लें और इनको बिल्कुल ड्राई कर लें। अब इनके ऊपर ये जो डंठल है इनको हम हटा देंगे। और हरी मिर्चों के साथ जब भी काम करें ग्लव ज़रूर पहने, नहीं तो आपके हाथों में बहुत तेज़ जलन हो जाएगी। तो अब मैं इनको डीसीड करूँगी। तो मैंने बीच में एक चीरा लगाया है और इनके अंदर के जो सीड्स हैं उनको मैं निकाल दूँगी। मेरी जो हरी मिर्चें हैं ये काफ़ी तेज़ हैं, तो फिर sauce जो है वो बहुत ज़्यादा हॉट हो जाएगा, इस वजह से मैंने इनको डीसीड कर लिया है। और अगर आपकी हरी मिर्चें ज़्यादा तेज़ ना हो तो आप इनके सीड्स मत निकालिएगा। तो अभी देखिए इनके सीड्स मैंने निकाल लिए हैं। अब मैं इनको प्रेशर कुकर में डालूंगी और इसमें डालूंगी lehsan, प्याज और अदरक को मैं ग्रेट करके डाल दूंगी। और अब इसमें मैं डालूंगी आधा कप पानी। पानी आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम भी डाल सकते हैं। जिस तरह की कंसिस्टेंसी आपको sauce की चाहिए उसके हिसाब से आप पानी घटा या बढ़ा सकते हैं। अब इसका ढक्कन लगा के मैं इसको एक विसल दूंगी और दो तीन मिनट धीमी आंच पर छोड़ दूंगी। बेसिकली सारी चीज़ों को हमें गलाना है। तो देखिए प्रेशर रिलीज़ हो चुका है और सारी चीज़ें अच्छे से गल चुकी हैं, आप देख सकते हैं। तो मैंने चमचे से थोड़ा सा इनको मैश कर दिया है, वैसे ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनको पिसना है। और अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी और फिर हम इन्हें ब्लेंड करेंगे। तो देखिए ये सब मिक्सचर जो है वो ठंडा हो चुका है। तो अब मैंने इसको ब्लेंडर जार में डाल दिया है और इसको मैं बिल्कुल बारीक पीस लूँगी। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अगर आपको ये थिक लग रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पीस लें इसको। और मैंने इसको एक बोल में निकाल लिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी चार टेबल स्पून के आसपास vinegar और इसको मिक्स कर दूंगी।
अगर आपने हरी मिर्च को डीसीड नहीं किया है तो vinegar डालने से पहले इस मिक्सचर को आप छान लीजिएगा।
और अब इसमें डाल दूंगी नमक और नमक को भी इसमें मिला दूंगी। और अब हम इसे पकाएंगे। तो मैंने उसी पॉट को थोड़ा सा क्लीन करके स्टोव पर चढ़ाया है और उसमें ये sauce डाल दिया है। अब इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए दो तीन मिनट तक हम पका लेंगे। तो देखिए दो तीन मिनट तक मैंने इसको पका लिया और sauce थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। जिस तरह की आपको कंसिस्टेंसी चाहिए उसके हिसाब से आप इसको पका लें। तो बस अब हमारा sauce जो है वो तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा sauce बन के तैयार हुआ है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही बेहतरीन sauce बनता है। और इसको आप एक एयर टाइट container में भर के रख लें और आप इसको आराम से महीना दो महीना यूज़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो थम्स अप दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thank you so much for watching my video. Take care, bye.